हेलो फ्रेंड्स, मैं Prashant Sharma स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Yoga with Prashant पर। फ्रेंड्स, आज हम एक आसन का अभ्यास करेंगे जिसका नाम Savasana है। Savasana एक संस्कृत का शब्द है जिसमें शव का अर्थ होता है मृत शरीर, यानी कि जैसे मरा हुआ शरीर होता है उसके समान हमारा शरीर दिखाई देता है। जब हम इस आसन में लेटते हैं तो बिल्कुल मृत शरीर के समान हम हो जाते हैं, इसलिए इसको Savasana कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, आइए इसको शुरू करते हैं। इसको शुरू करने के लिए सबसे पहले आपको पीठ के बल लेट जाना है। इस प्रकार से आपको धीरे से पीठ के बल लेट जाना है। अपने हाथों को पैरों के पास कुछ इस प्रकार रख लेंगे। आपके हाथ ना ही शरीर को टच हो और ना ही शरीर से ज़्यादा दूर हो। अपने दोनों पैरों के दोनों पैरों के बीच थोड़ी दूरी रखेंगे और दोनों पैरों के अंगूठे विपरीत दिशा में कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। और अब धीरे धीरे आंखों को बंद करेंगे और शरीर को बिल्कुल ढीला छोड़ देंगे, जैसे कि एक मृत शरीर होता है उस प्रकार से हमारा शरीर दिखाई पड़ेगा। अब अपना ध्यान सबसे पहले अपने दोनों पंजों के ऊपर लेकर जाएंगे। अपने आंतरिक मन में अपने ध्यान को लेकर जाना है धीरे धीरे। अब अपने ध्यान को थोड़ा ऊपर घुटनों पर लेकर आएंगे। इसके बाद अपने ध्यान को नाभि के क्षेत्र में लेकर आएंगे और महसूस करेंगे अपनी सांसों को। आप सांस ले रहे हैं और छोड़ रहे हैं। अब अपने ध्यान को अपने मुख पर लेकर आएंगे, अपनी आंखों पर, नाक पर, कानों पर और अपने संपूर्ण मुख पर ध्यान को केंद्रित करेंगे।
इसके बाद अपना संपूर्ण ध्यान अपने हाथों पर लेकर जाएंगे। आपके शरीर में एक ऊर्जा का प्रसार हो रहा है। आपके शरीर में नई ऊर्जा प्रवेश कर रही है। यह आसन सभी योगाभ्यासों को ख़त्म करने के उपरांत किया जाता है तो शरीर से जो ऊर्जा बाहर गई है वह धीरे-धीरे वापस आ जाती है और एक नई ऊर्जा का संचार हमारे शरीर में हो जाता है। अब अपना ध्यान अपने मस्तिष्क पर लेकर जाएंगे और आप देखेंगे हमारे इष्ट देव, हमारे परमात्मा में हमारी आत्मा लीन हो चुकी है और बिल्कुल मृत शरीर के समान लेटे रहना है। यह आसन देखने में बहुत ही आसान लगता है, लेकिन यह आसन थोड़ा कठिन होता है क्योंकि इसमें हमारे मन और हमारे शरीर को एक साथ कंट्रोल करना होता है। हमारा मन बहुत ही चंचल होता है जिसको कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन इसके अभ्यास से आप अपने मन को, अपनी भावनाओं को कंट्रोल कर सकते हैं। इस प्रकार आप पाँच से सात मिनट इस आसन में लेटे रहेंगे और जब आप इस आसन को खोलेंगे तो आपको सीधा ही नहीं उठना है, आपको दाईं तरफ करवट लेकर उठना है। अब आप हाथों को आपस में रगड़ेंगे और संपूर्ण ऊर्जा अपने मुखमंडल पर इस प्रकार से लगाएंगे। अब धीरे-धीरे हाथों के अंदर ही अपनी आंखों को खोल लेंगे और अब धीरे से दाईं तरफ करवट लेंगे और हाथों की मदद से धीरे-धीरे वापस बैठ जाएंगे।
और सामान्य अवस्था में आ जाएंगे। तो इस प्रकार आप Savasana का अभ्यास कर सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, जानते हैं इस आसन के कुछ लाभों के बारे में। यह आसन हमारे शरीर पर किस प्रकार कार्य करता है। सबसे पहले बात करते हैं मन की एकाग्रता। यह आसन हमारे मन की एकाग्रता को बनाए रखता है, क्योंकि इसमें हम गहन ध्यान करते हैं, गहन अध्ययन करते हैं, तो हमारा मन एकाग्र होता है। इसके बाद यह आसन सभी योगाभ्यास कंप्लीट करने के बाद किया जाता है। तो जो आसनों में हमारी ऊर्जा खत्म हुई थी, उस ऊर्जा को वापस, यानी कि खोई हुई ऊर्जा को वापस लौटाने का कार्य हमारे ऊपर करता है। और इसमें गहन अध्ययन करने के उपरांत हमारी तनाव से मुक्ति होती है, क्योंकि धीरे-धीरे जब हम गहन अध्ययन करते हैं तो हमारा मन शांत होता चला जाता है और तनाव और डिप्रेशन से हमें निजात मिलता है। इसके बाद बात करते हैं जिन लोगों को रक्तचाप की समस्या है, यानी कि जिनका बीपी हाई और लो रहता है, उन्हें यह आसन नित्य करना चाहिए, क्योंकि इससे रक्तचाप की समस्या समाप्त हो जाती है और रक्तचाप सामान्य हो जाता है। इसके बाद जिन लोगों को नींद नहीं आती, यानी कि अनिद्रा की प्रॉब्लम है, इंसोमिनिया की प्रॉब्लम है, उन्हें यह आसन डेली करना चाहिए 10 से 15 मिनट, क्योंकि धीरे-धीरे अनिद्रा की समस्या से यह निजात दिला देता है। और इसके बाद जिन लोगों को वात दोष की प्रॉब्लम है, वह भी धीरे-धीरे ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ये थे इसके कुछ लाभ। आइए जानते हैं इसकी कुछ सावधानियाँ। फ्रेंड्स, इस आसन की वैसे तो कोई सावधानी नहीं है, लेकिन फिर भी एक या दो सावधानी है, वो हम आपको बताते हैं। इसमें आपको क्या करना है, यह आसन करने के उपरांत आपको एकदम से आंखें नहीं खोलनी, क्योंकि यह बात हर एक आसन में बताई जाती है। एकदम से आंखें खोलने से हमें चक्कर आने शुरू हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, एकदम आंखें हमें कभी नहीं खोलनी चाहिए। इसके बाद इसमें एक इम्पोर्टेंट बात और होती है कि जब इस आसन को ख़त्म कर लेते हैं तो उसके बाद आपको सीधा नहीं उठना, क्योंकि उससे क्या होता है, सीधा उठने से हमारी पेट की जो मांसपेशियां होती हैं उनमें खिंचाव आ जाता है। तो योगाभ्यास के दौरान यह बताया जाता है कि हमें हमेशा दाईं तर-, तरफ करवट लेकर ही उठना चाहिए, क्योंकि उससे हमारे पेट पर अनावश्यक दबाव नहीं आता और हम स्वस्थ रहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी इसकी कुछ सावधानियाँ। मैं आशा करता हूँ आप इन सावधानियों को ध्यान में रखते हुए ही आसन का लाभ लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके और आप उसका लाभ उठा सकें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।